नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। Bihar में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले लगातार पार्टियां जो हैं वो विधायकों को तोड़ने में लगी हुई हैं। rjd ने श्याम रजक को अपने पाले में कर लिया जदयू से, तो अब जदयू में rjd खेमे से कुल छह विधायक जो हैं वो शामिल हो चुके हैं, कई और लोग नंबर में हैं। Congress की भी बारी आने वाली, इस तरह के दावे किए जा रहे हैं। बीजेपी ने तो अभी तक पत्ते ही नहीं खोले। इन तमाम चीज़ों के बीच में Bihar Congress के नेता हैं prem chandra mishra, उन्होंने इन तमाम चीज़ों के लिए बीजेपी और जदयू को जिम्मेवार ठहराया है। कहा है कि बीजेपी और जो जदयू है वो Bihar में जोड़ तोड़ की राजनीति को जो है वो एक तरीके से प्रश्रय दे रही है, उसे प्रमोट कर रही है। ये कहना है prem chandra mishra का। उनका आरोप है कि Bihar में चुनाव से पहले पार्टी के विधायकों को लोभ देकर के तोड़ने की जो कोशिश है वो लगातार jdu और बीजेपी के जो पार्टी के जो बड़े नेता हैं वो करने में लगे हुए हैं। उनकी कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा विपक्ष में या फिर महागठबंधन में जो लोग शा, दल शामिल हैं उनकी पार्टी से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तोड़ा जा सके। क्या कुछ कहना है prem chandra mishra का, पहले ये सुनिए।
Bihar की राजनीति में दल बदल को jdu जैसी पार्टियों ने बढ़ावा देने का काम किया। आए दिन दूसरे पार्टियों को तोड़ के अपने पार्टी में मिला लेना, यह बीजेपी और jdu के द्वारा प्रोत्साहित कार्यक्रम है। और चुनाव के समय तो कई लोग पार्टियां बदलते ही हैं, लेकिन Congress का मानना है कि राज्य में सिद्धांतहीनता बड़े पैमाने पर राजनीति को प्रभावित कर रही है। हमने पिछले चुनाव में भी देखा, बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़कर बहुमत से आए नीतीश कुमार जी तत्काल ही पार्टी बदल लिए और फिर बीजेपी के साथ हाथ मिला लिया। तो मैं इसे इसी रूप में देखता हूं कि दल बदल को Bihar में नीतीश कुमार जी ने और उनके साथी बीजेपी ने बढ़ावा देने का काम करके Bihar की राजनीति को अविश्वसनीय बना दिया है, पॉलिटिशियंस की विश्वसनीयता को ख़त्म किया है और अब Bihar की राजनीति में सिद्धांत, नीति, आदर्श, ये तमाम चीज़ें बेमानी होती जा रही।
तो आपको बताएं कि Bihar विधानसभा चुनाव अगर वक्त पर होते हैं तो अक्टूबर के आखिर से लेकर के नवंबर के मध्य तक में चुनाव हो सकते हैं। अधिसूचना जो है सितंबर से अक्टूबर के मध्य तक में जो है उसकी अधिसूचना जारी हो सकती है। इन तमाम चीज़ों के बीच में लगातार जो विधायक हैं, जो पार्टी के बड़े चेहरे हैं, वो पार्टी से पाला बदल रहे हैं, नए ठिकाने की तलाश में हैं। श्याम रजक के साथ साथ इसकी शुरुआत Bihar में हुई जब एक बड़ा चेहरा जो है वो शिफ्ट हुआ जदयू से rjd की तरफ, और उसके बाद बैक टू बैक दो दिनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुल छः जदयू में वैसे लोग शामिल हुए जिन्हें rjd ने या तो पार्टी से निकाल दिया या फिर वो लोग जो कि अब rjd में कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे थे। इन तमाम चीज़ों के बीच में अभी भी bihar BJP की तरफ से कोई पत्ते नहीं खोले गए हैं कि उनके यहाँ कौन आने वाले हैं, किनको शामिल कराया जाना है। तो दूसरी तरफ Congress भी इस पूरे मामले पर चुप थी, लेकिन अब Congress ने हमला बोलते हुए साफ कर दिया है कि bihar में बीजेपी और jdu की जो का जो गठजोड़ है वो bihar में जोड़ तोड़ की राजनीति को तेजी से आगे बढ़ा रहा है, जो bihar के लिए सही नहीं है। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4nation। नमस्कार।